Hello everyone, welcome to all in one learning. आज की वीडियो में मैं एक लेटेस्ट अपडेट लेके आई हूँ रीट सर्टिफिकेट को लेके। रीट 2022 यानी कि राजस्थान की जो पात्रता परीक्षा हुई थी हमारी 2022 में, जिन भी कैंडिडेट्स ने रीट क्वालिफाई किया है तो वो सभी इस सर्टिफिकेट का बहुत बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। तो आप सभी को सबसे पहले तो 2022 में जो भी कैंडिडेट्स ने रीट क्वालिफाई किया उन सभी को वेरी वेरी कंग्रेचुलेशंस। एंड आप सबके लिए गुड न्यूज़ ये है कि रीट की सर्टिफिकेट आ चुकी हैं। ये सर्टिफिकेट कहाँ पर मिलेंगे, देखिए रीट सर्टिफिकेट प्रमाण पत्र जारी हो चुके, कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं और ये जो हार्ड कॉपी है इसकी ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको कहाँ से मिलेगी, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। तो कैसे प्राप्त करें रीट सर्टिफिकेट पूरा डिटेल मैं इस वीडियो में बताऊंगी। आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए और कहाँ से आपको ये मिलेगी, कैसे आप ये सर्टिफिकेट आप प्राप्त कर सकते हैं, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में मैं बता दूंगी, ठीक है। और कौन-कौन प्राप्त कर सकते हैं, क्या सिर्फ आ, जो कैंडिडेट है कैंडिडेट को ही ये सर्टिफिकेट मिलेगी या फिर कोई आपका फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव या फ्रेंड कोई भी आपके सर्टिफिकेट ला सकता है। तो हाँ देखिए मैं बता देती हूँ, आपके सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट लाने के लिए कैंडिडेट्स की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब कैंडिडेट हो तो बहुत अच्छा है, बट अगर बाई चांस किसी भी रीज़न से वो ना जा पाए तो कोई और भी ला सकता है। रीट की जो सर्टिफिकेट्स हैं वो राजस्थान बोर्ड ने अलग-अलग सेंटर्स में डिवाइड कर दी गई हैं और ये है उन सेंटर्स में आपको जाके लानी होगी। वो सेंटर की लिस्ट यहाँ पे आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिल जाएगी। एक मैं लिंक शेयर करूँगी आपके साथ, उस लिंक से आप डाउनलोड करेंगे, डायरेक्ट आपको उस लिंक पे क्लिक करना है बस, और आपका आपके सामने वो application form फिर खुल जाएगा। उसमें लिखा हुआ है कि आपकी सर्टिफिकेट किस सेंटर में है, ठीक है। तो देखिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो रीट की तरफ से ये राजस्थान बोर्ड ने ये एक मैसेज छः तारीख को डाला है, छः दिसंबर को, कि रीट 2022 सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्र वितरण हेतु वितरण केंद्रों पर भिजवाए गए हैं। यानी वितरण के सेंटर्स पे अलग-अलग सेंटर पे भेज दिए गए हैं। वितरण केंद्रों की सूची रीट 2022 की वेबसाइट, ऑफिशियल वेबसाइट पे उन पे एक लिंक है, उस पर ऑफिशियल वेबसाइट से जाके आप ले सकते हैं, या फिर मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगी, वहां से भी डायरेक्ट उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो पेज ओपन हो जाएगा। उसमें आपको क्या करना है, सिर्फ रोल नंबर फिलअप करना है और आपकी डेट ऑफ बर्थ, फिर आपके सामने आपका फॉर्म फिल मतलब वो ओपन हो जाएगा जिसमें आपका सारा डिटेल्स होगा। और मैं आपको दिखा भी दूंगी क्योंकि मेरा खुद का भी सर्टिफिकेट है और मैंने कैसे आपको दिखा दूंगी किस तरह से आपके सामने वो पेज ओपन होगा। उसमें देखिए आपको रोल नंबर और जन्म दिनांक यानी birth birth date of birth डालनी है, ठीक है। प्रमाण पत्र प्राप्त करने हेतु वेबसाइट पर आवेदन पत्र डाउनलोड यानी वो डाउनलोड कर लेना और उसका प्रिंट निकाल कर देखिए जो भी पेज ओपन होगा उसको डाउनलोड कर लेना है, उसका प्रिंट निकाल के वहाँ पे जो भी उसमें बोला गया डिटेल्स वो आप फिलअप करके फिर वो आपको लेके जाना है। जो भी आपका वहाँ पे सेंटर शो करेगा ना, उस सेंटर पे आपको जाना है और वहाँ पे वो फॉर्म आपको दिखाना है, साथ में अपना कोई आईडी प्रूफ भी लेके जाना है। भाली भांति भरकर दिए गए वितरण केंद्र केंद्र पर प्रस्तुत प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकेंगे, यानी कि वो जो फॉर्म है उसको भर लेना है। फिर जो भी केंद्र वहाँ पे दे रखा है उस फॉर्म पे आपको वहाँ जाके ये आ, मतलब आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। ये जो सर्टिफिकेट है सात बारह दो हज़ार बाईस यानी सात दिसंबर से मिलने स्टार्ट हो गए हैं, बांटने लग गए हैं। तो अभी आज एक दो दिन ही हुए, तो अभी कब तक चलेगा ये नहीं बोला कब तक मिलेंगे, यानी सात दिसंबर के बाद आप कभी भी ले सकते हैं। बट इनका टाइम वैसे तो क्या है, कहीं तो 2021 के भी सर्टिफिकेट कहीं कहीं मतलब जहाँ पे भी वो रखे हुए हैं, लेकिन ये ना अभी अलग अलग सेंटर्स में डिवाइड किए गए हैं, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट वाइज। अगर आप दो महीने के अंदर ले लेते हैं तो आपको यहाँ सेंटर पे मिल जाएगी, अदरवाइज़ ये वापस से भेज दी जाती है। जो ऑफिशियल इनका ऑफिशियल इनका जो मेन ऑफिस होता है वहाँ भेज दी जाएंगे और फिर वहाँ से आपको बहुत सारी दिक्कतें आएंगी। तो इससे अच्छा है कि अभी जो रिसेंट सेंटर डिवाइड किए हैं, ऑब्वियसली अलग अलग सेंटर है तो वहाँ पे भीड़ भी कम रहेगी और वहाँ से मिलना बहुत इजीली हो जाएगा, ठीक है। अदरवाइज़ अगर दो तीन महीने आपने डिले कर दिया तो ये मेन ऑफिस में जाएंगे और वहाँ से फिर ढेरों में से ढूंढ के <laughs> लाना ये भी थोड़ा मतलब काफ़ी हेडक हो जाएगा। तो मैं तो यही सजेस्ट करूँगी कि अभी एक दो महीने के अंदर ही आप जल्दी से जल्दी, एक दो महीने भी क्यों वेट कर रहे हैं, दस दिन के अंदर, पंद्रह, जब भी टाइम मिले जल्दी से जल्दी अपना सर्टिफिकेट ले आएँ जाके, ठीक है। centre list डाउनलोड कैसे होगी देखिए उसके लिए मैं बता देती हूँ। REET Certificate 2022 जारी कर दिए गए हैं। रीट सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र डाउनलोड करना होगा और इसके अंदर आपकी सेंटर की लिस्ट जो अभी मैं बता रही थी लिंक से जब आप उस डायरेक्ट लिंक पे जाएंगे तो आपको सेंटर की लिस्ट और एड्रेस भी दिया होगा। सबसे पहले आपको नीचे लिंक पर क्लिक करना है, roll number, date of birth मांगा जाएगा, एंटर कर देना और फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा, सेंटर का नेम और डिटेल भी आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए वो जो जब आप वो डालेंगे ना डायरेक्ट लिंक मैं भेज रही हूँ या डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, उस लिंक पे जो क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा। ये देखिए रोल नंबर है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ है। जब आप यहाँ पे सबमिट करेंगे, जब आप यहाँ सबमिट कर देंगे तो सबमिट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से फॉर्म ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये मेरा है तो यहाँ पे फॉर्म नंबर, ये आपकी डिटेल्स रहेंगी, form number, roll number, reference ID, name, father name, address. और ये वितरण केंद्र जो यहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पे आपको एड्रेस लिखा हुआ है कि आपको आपका सर्टिफिकेट कहाँ मिलेगा। देखिए जो राजस्थान के कैंडिडेट्स हैं उनका जो सर्टिफिकेट है वह उनके होम डिस्ट्रिक्ट में है, बट जो राजस्थान से आउटसाइडर्स हैं तो उनका जो सर्टिफिकेट है वो कहाँ मिल रहा है, जहाँ पे उन्होंने एग्ज़ाम दिया था, यानी कि एग्ज़ाम दिया था उसी स्कूल में नहीं मिल रहा बट उस डिस्ट्रिक्ट में ही मिल रहा है। तो मेरा भी एग्ज़ाम अलवर हुआ था तो अलवर ही मेरा सर्टिफिकेट मिल रहा है। इसी तरह से आप भी अगर आप आउटसाइडर हैं तो आपको जो भी फर्स्ट आपने एग्ज़ाम में प्रेफरेंस डाली थी वहीं पे आपका सर्टिफिकेट मिलेगा, ठीक है। और अगर राजस्थान के कैंडिडेट्स हैं तो आपका होम डिस्ट्रिक्ट में ये सर्टिफिकेट मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या पूछा गया, यहाँ पे कुछ डिटेल्स हैं। अगर आप खुद से नहीं जा सकते हैं तो यहाँ पे अभ्यर्थी के स्वयं ना आने की स्थिति में अगर आप खुद नहीं जा रहे किसी और को भेज रहे हैं तो उनकी यहाँ से ये सारी डिटेल्स हैं, ये सब आपको फिलअप कर देनी है। जैसे मान लीजिए आपके हस्बैंड है, भाई है, बहन है, फैमिली में कोई भी रिलेटिव है, यानी कोई भी अगर आप किसी और को भेजते हैं तो उसका यहाँ पे जो भी डिटेल्स पूछी गई उनको फिलअप कर देना है और यहाँ आपके साइन कर देने हैं और वो भी आपका सर्टिफिकेट जाके ला सकता है, ठीक है। तो ये कंप्लीट जो फॉर्म है ये आपको डाउनलोड करके प्रिंट आउट निकाल लेना है और इसको पूरा फिलअप करके साथ में अपना एक आईडी प्रूफ लेके जाना है। देखिए, ठीक है, इस तरह से फॉर्म फिलअप और आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। देखिए यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, रीट प्राप्त करने के लिए परीक्षार्थी को स्वयं का मूल पहचान पत्र, ओके, और आवेदन पत्र, ये जो पत्र है और स्वयं का मूल पहचान पत्र यानी कोई भी आईडी प्रूफ आपको लेके जाना है। जो अभ्यर्थी राजस्थान के बाहर के हैं उन्हें रीट फॉर्म भरते समय एग्जाम सेंटर के लिए जिस जिले को प्राथमिकता दी है, यानी जो आउटसाइडर जो अभी मैंने बताया, तो उन्होंने एग्जाम के टाइम पे जो भी फर्स्ट प्रायोरिटी थी ना आपके एग्ज़ाम सेंटर की, उसी ज़िले में उसका प्रमाण पत्र है। और अगर राजस्थान के हैं तो होम डिस्ट्रिक्ट में ही उनको मिल जाएगा, ठीक है, होम डिस्ट्रिक्ट में मिल जाएगा। ये सभी आप सेंटर की लिस्ट यहाँ पे दे दी जब आप उस पर क्लिक करेंगे। वैलिडिटी की और बात कर लेते हैं सर्टिफिकेट की। देखिए सर्टिफिकेट की वैलिडिटी क्या है, पहले इस 2021 वाले की वैलिडिटी तीन वर्ष तक रखी गई थी, लेकिन बाद में उसको जीवन भर कर दिया गया है। इसी तरह से अभी भी अभी भी ये क्या है, एनसीटी के बदलाव को देखते राजस्थान का सरकार 2022 को भी आजीवन करने की योजना बना रही है, लेकिन आ, मतलब अभी फ़िलहाल के लिए तीन वर्ष रखी गई है 2022 वाले की वैलिडिटी, लेकिन इस पर विचार किया जा रहा है कि इसको भी आजीवन कर दिया जाना, यानी लाइफ टाइम वैलिडिटी वैलिड हो जाएगी आपकी सर्टिफिकेट। डाउनलोड ये जो मैंने ऊपर जो भी डिस्कशन किया वो ये वही है, ये आपको उस डायरेक्ट उस लिंक पे क्लिक करना है और सारी चीज़ें फॉर्म, एडमिशन फॉर्म और centre list मिल जाएगा, उसको डाउनलोड कर लेना। इसी तरह से लेवल टू और लेवल वन के लिए यही है कि डाउनलोड कैसे करें, रीट सर्टिफिकेट कब जारी किया जाएगा, सारी जानकारी जो मैंने अभी डिस्कस की है आपके साथ वो सभी ये यहाँ पे बताया गया है। तो इस तरह से I hope आपको क्लियर हो गया हो।
वरना ये ऑफिशियल वेबसाइट पे भी आप राजस्थान की ऑफिशियल वेबसाइट जाएंगे B S C R dot O R G dot in, उस पर भी आपको कंप्लीट ये मिल जाएगा सर्टिफिकेट कहाँ से, वहाँ से भी डायरेक्ट लिंक मिल जाएगा और मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, वहाँ से भी आप डायरेक्ट लिंक जाएंगे, उस पर बस रोल नंबर भरना है आपको, डेट ऑफ बर्थ भरनी है, फिर आपके सामने पेज ओपन हो जाएगा। पेज ओपन होने के बाद उसको डाउनलोड कर लीजिए, प्रिंट आउट निकाल लीजिए और अपना आईडी प्रूफ, उसमें सेंटर का नेम है कि आपके सर्टिफिकेट कहाँ पे है, उस सेंटर में आपको, सेंटर पे आपको जाना है और आपको आपका सर्टिफिकेट मिल जाएगा। होप ये वीडियो आपको लिए हेल्पफुल रही हो और प्लीज़ इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जितने भी आपकी नॉन में रीट के कैंडिडेट्स हैं जिन्होंने reet 2022 क्वालिफाई किया है उनको तो एटलीस्ट ज़रूर शेयर कीजिए ताकि वो अपना सर्टिफिकेट जल्द से जल्द प्राप्त कर सकें। Thanks for watching, keep loving, keep sharing. और आने वाली सभी अपडेट्स के लिए, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हो उनके अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.